Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis। आज का डेट है 11 अगस्त 2021। आज हम लोग वीडियो का दूसरा पार्ट कर रहे हैं जो मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था कि अगर आपके पास दो लाख रुपए हैं तो आप एक साल में कितना टारगेट करते हैं। कमेंट बॉक्स पे इसका आंसर ज़रूर बताना कि आप एक साल में दस परसेंट कमाना चाहते हैं, बीस कमाना चाहते हैं, तीस कमाना चाहते हैं, चालीस, पचास या फिर माइनस टेन, माइनस ट्वेंटी या फिर as it is profit loss सब इक्वल होगा और मेरे को ना लॉस ना प्रॉफिट। ज़रूर इसका कमेंट बॉक्स पे आंसर बताइए और वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत टिप्स मिलेगी। सर टिप्स के ऊपर मैंने ऑलरेडी सीरीज़ बनाए हुए हैं, बट उसके साथ साथ मैं इस वीडियो में आपको हमेशा शेयर क्यों बाई करने का रीज़न भी बताता हूँ। और सेल आज जैसे मैंने अपना पहला प्रॉफिट बुक कर रहा हूँ इस वीडियो से, मतलब जब से ये महीना स्टार्ट हुआ है पहला वीडियो पहला प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। अब तो मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो आपको जो मैं वीडियोस बनाता हूँ उसके रेगुलर सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होंगे। साथ में हर मंथली प्रीव्यू मिलेगा, यानी कि जो शेयर एक बार मेरी प्लेलिस्ट में आ गए उनके हर महीने आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहते हैं। साथ में यहाँ पे जो मैंने कुछ गाइडलाइंस रखी है कि भाई इंट्राडे ट्रेड्स में अलाउड नहीं कर रहा हूँ इसमें, कि मैं ये नहीं बोलूँ आपको कि आज मैंने ये शेयर बाई किया, ये शेयर सेल किया, इसमें मेरे को इतना प्रॉफिट हुआ, जो भी है आज करूँगा और पता चलेगा कि आगे उस पर क्या होने वाला है। स्टॉप लॉस अलाउड है। अगर मैं बोलूं कि अगर मैंने कोई शेयर दो सौ रुपये का लिया है, 195, 190 में मैंने स्टॉप लॉस रखा है तो वो अलाउड है, टारगेट अलाउड है। अगर सोचो मैंने कोई शेयर 200 पे लिया है और 210 का टारगेट दिया है, हो सकता है कि फॉर एग्जांपल कल परसों या नरसों 208 तक में क्लोज हो, बट उसके बाद वो 215 तक जाए और उसके बाद शाम आने तक वो फिर से 205 पे आ जाए। बट इसके लिए मैंने टारगेट अलाउड रखा है ताकि आपको भी क्लियर रहेगा, हमको भी क्लियर रहेगा। अब बात करते हैं, जैसे आपने पिछला वीडियो देखा था जहां पे मैंने आपको बताया था मैंने कौन-कौन से शेयर्स बाई किए हैं। अभी अगर मैं बताऊं तो इसमें है आपका m&m finance है, सिम्फोनी है, एच डी एफ सी लाइफ है, hdfc bank है, m&m है और आज मैं ऐड कर रहा हूँ इस पर rbl Bank। बट इसमें से एक मैं आपको <clears throat> बता दूं कि मैं आज अपना अपना प्रॉफिट बुक कर रहा हूं hdfc bank पे, जो कि है ऑलमोस्ट 1437। और एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा कि जो मुझसे गलती हुई लास्ट टाइम, जो मैंने आपको टेबल बताया था उसमें जो वैल्यू दिया था वो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे, एक सेकेंड, अगर आप ये चीज़ देखेंगे m&m का मैंने thirty video, I mean thirty shares, ninety shares के बदले वो 30 हो गया। बट मैंने फिर से वीडियोज़, अ, रिपीट सुना अपना, बट उसमें मैंने 30 बोला है, तो जो बोला है वही इम्प्लीमेंट करेंगे हम लोग। तो इस बार इसका जो मैंने दिया है आपको वैल्यू, ये m&m का मैं आपको बता रहा हूँ, जो गलती हुई यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये 30 है, कितना है ये 30 है, और मैंने एक्चुअली लिया था अराउंड 69,000 70,000 का प्राइस पकड़ा था 90 शेयर्स के हिसाब से, बट यहाँ पे उसका ओरिजिनल वैल्यू आता है 22,000। अभी ऑलमोस्ट अराउंड 2 लाख से अभी तक मैंने 1 लाख ही इन्वेस्ट किया। द रीज़न इज़ अभी भी मार्केट ऑल टाइम हाई पे है।
करेक्शन तो कभी आएगा, ये आपको भी पता है। जैसे 15,950 के बाद 15,550 तक गया तो करेक्शन कभी भी आ सकता है। तो जो मैंने आपको पहले वीडियो में भी टिप्स बताया कि अगर आप शेयर मार्केट में हैं तो इट डजेंट मीन कि आपके पास जितना पैसा है सब पे इन्वेस्ट कीजिए। नो, आपको वेट करना है, अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। अब देखो rbl Bank में मैंने जैसा बोला मैं थोड़ा पहले ले रहा था, बट जैसे मैंने बताया मार्केट क्लोज होने के बाद ही वो प्राइस कंसिडर होगा, ताकि आपको भी वो चीज़ फेयर लगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे ये दो ऑप्शंस भी रखे हैं। आपका सेल प्राइस क्या है जो मैंने आपको बताया, जैसे आप अगर यहाँ पे देखेंगे HDFC Bank का 1422 में आपका अपना बाइंग था, ठीक है, और अब अपना जो सेलिंग हुआ, एक सेकेंड <coughs> सॉरी, अभी अपना जो सेलिंग हुआ है 1494 पे है, ओके, 1494 पे अपना सेलिंग है, तो अराउंड 71.85 का अपना पर शेयर प्रॉफिट है और टोटल प्रॉफिट हो गया 1437। तो पहला प्रॉफिट तो 1437 है। अब इसको देखेंगे कि कैसे कैसे हम लोग ये टेबल को और सिंपल कर सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे अगर मैं ऐड करूँगा यहाँ पे तो डेफिनेटली एक पेज में होगा नहीं, और एक साल होते होते तो भाई ये लिस्ट इतनी बड़ी हो जाएगी कि आपको फर्स्ट से देखना पड़ेगा। तो जो एक बार मैं सेल कर दूंगा, अगले बार वो टेबल आपको, आई I mean mean, अगले बार वो शेयर का डिटेल नहीं रखेगा, सिर्फ प्रॉफिट हम लोग रखेंगे, जो आपको क्लियर रहेगा कि भाई अगर ये बंदा 2 लाख इन्वेस्ट कर रहा है तो साल में कितना होगा। और आप लोग कितना सोचते हैं कि भाई हम लोग अगर 2 लाख इन्वेस्ट करेंगे तो हम चाहते हैं कि शेयर मार्केट में अगर हम लोग दो मा-, 2 लाख रुपए इन्वेस्ट करें तो हम उसका 10% निकालेंगे, 20 निकालेंगे, 30 निकालेंगे। चाहते कितना हो और आता कितना है, you have to be very honest. अगर आप सच बोलोगे तो ही आप उसको रेक्टिफाई कर पाओगे। या फिर आप मेरे ईमेल आईडी में भी मेल कर सकते हैं। काफ़ी लोग मेल करने लगे हैं मेरे ये वीडियो की सीरीज़ के बाद कि सर हम लोग हमें भी गाइड कीजिए। मैंने सबको एक ही चीज़ बताई है, गाइड तो मैं प्रॉपर करता हूँ। आप शेयर मार्केट टिप्स के मेरे वीडियो ज़रूर देखिए। आप देखो जो भी शेयर गिरता है बहुत नीचे गिरता है, क्यों गिरता है? क्योंकि वो रेजिस्टेंस लेवल पे है या तो 52 वीक हाइस पे है। ओके, जो ऑलरेडी करेक्शन है, आप अगर उससे बाई करते हो सपोर्ट लेवल में, उसके बाद भी वो गिरता है तब भी आपका लॉस बहुत मिनिमम में जाएगा। ठीक है, आप वेट कर सकते हो। अब सोचो 200 का शेयर है, उसका सपोर्ट लेवल है 140 का, और अगर आपने 200 पे बाइंग की है, 140 पे आ, आ गया है अभी, तो आपको कितना वेट करना पड़ेगा। जबकि 200 का शेयर है, 140 का सपोर्ट है, 140 पे आया, आपने बाइंग किया, उसके बाद भी वो 120 भी जाएगा, तो आप वेट कर सकते हो। आई थिंक ये चीज़ आप लोग क्लियर हो गए। मैं इतने सारे वीडियोस में, इतने सारे लाइव शोज़ में मैं ये चीज़ें बता रहा हूँ और जब भी होता है ये आपको दिखाता भी हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे वीडियो ज़रूर अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक करके, सब्सक्राइब करके आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पे ज़रूर फॉरवर्ड कीजिए, ताकि उन लोगों को भी ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल सके। Thank you so much, have a nice day.